हेलो साथियों, जय हिंद, welcome back to open study. मैं ANIL JADON एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं open study परिवार में। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, सेलेक्टेड वीडियोस सेलेक्टेड कंटेंट के साथ आप सभी लोगों के सामने फिर से हाजिर है एक और छोटा सा वीडियो, लेकिन इफेक्टिव होगा, इंपॉर्टेंट होगा, मज़ेदार होगा। पढ़ो वो जो आपके एग्जाम में आए, जिससे आपकी स्टडी में इंप्रूवमेंट हो और कुछ बढ़िया सा कंटेंट भले ही कम हो लेकिन हो आप लोगों के मतलब का, ठीक है। तो टॉप 25 ऐसे ONE WORDS मैं आप लोगों को कराने वाला हूं जो SSC एग्जामिनेशन में, एयरफोर्स एग्जामिनेशन में, स्पेशली मैं SSC की बात करूंगा, CHSL, CGL और MTS और CPO स्टेनोग्राफर, ये सारे के सारे जितने भी एग्जामिनेशन कराता है SSC, उसमें मोस्ट रिपीटेड ONE WORDS की एक सीरीज मैं आप लोगों को कराने वाला हूं। अभी फिलहाल मैं आप लोगों को टॉप 20 दे रहा हूं क्योंकि कुछ बच्चों का अभी एग्जाम है 10 तारीख तक, फिर उसके तुरंत बाद MTS का पेपर है, तो कुछ ऐसे सेलेक्टेड ONE WORDS, फिर उसके बाद मैं आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में कल या परसों टॉप 20 ईडियम्स दूंगा, जिससे आप लोग क्या करोगे, जाकर के एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस कर दे पाओगे, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहला काम देखो, कुछ काम आपके होते हैं जो आपको करने होते हैं, कुछ काम मेरे होते हैं, दोनों ही हम लोग साथ मिलकर के ईमानदारी से काम करते हैं, ठीक है। आपका काम क्या है, सबसे पहले तो देखो मुझे भाई सपोर्ट भी करना है आप लोगों को, चैनल आपका ही है, सब कुछ आपका। अगर आपको लगता है कि क्लासेस सर हमें बेनिफिशियल लग रही हैं, हमारा फायदा हो रहा है, सबसे बढ़िया बात तो ये है कि हमने मोनेटाइजेशन ही हटा दिया, ठीक है। आपके वीडियो पर एड्स नहीं आ रहे हैं तो आराम से आप एकदम एप्लीकेशन वाली फील लेकर के पढ़ा, पढ़ सकते हो, ठीक है। अब आपको हमारी वीडियोस पे ऐड नहीं नजर आएंगे, चाहे, ठीक है, कोई लालच नहीं है, हमें एड्स वेड्स बिल्कुल आएंगे ही नहीं, किसी भी वीडियो पर नहीं आएंगे, अभी फिलहाल तो नहीं आएंगे, लेकिन यूट्यूब की पॉलिसी है कि अगर आप लोग मोनेटाइज नहीं करते हो तो भी वो ऐड देना शुरू कर देता है, तो अभी फिलहाल नहीं आ रहे हैं। आगे का अगर कुछ ऐसा होगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा, मेरे पास लेटर भी आया गूगल की तरफ से, ठीक है, गूगल एडसेंस की तरफ से। तो आप लोग आराम से पढ़ाई करो, मतलब कहने का ये है कि पढ़ाई करने का जो है आपके अंदर जुनून होना चाहिए, बाकी सब कुछ मैं आप लोगों के लिए करता रहूंगा। तो मेरा जो काम है मैं पूरी ईमानदारी से कर रहा हूं, आपका काम है भैया लाइक शेयर सब्सक्राइब ये आपको करना पड़ेगा, क्योंकि एक्चुअल कंटेंट, बढ़िया कंटेंट, बढ़िया क्लासेस अगर आपको लगती है तो ये सब करने में आपका कोई भी नुकसान नहीं है, ठीक है। चलिए सबसे पहले लाइक बटन प्रेस करो, फिर आगे बढ़ जाओ। ये आपके पेड बैचेस की इंक्वायरी होती है। अगर आप में से किसी का भी डाउट होता है कि सर मुझे कंप्लीट english पढ़नी है, कंप्लीट मैथ्स पढ़ना है, कंप्लीट रीजनिंग पढ़नी है, तो आप लोगों के लिए ये बैचेस चल रहे हैं। हमारा english का english स्पेशल 3 अभी चल रहा है, ठीक है, जो लगभग जो है खत्म होने वाला है। हालांकि बहुत अच्छा बैच है, अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो open study एप्लीकेशन डाउनलोड करिए, और जा करके वहां से रजिस्ट्रेशन करिए और अपना बैच परचेज करिए, ठीक है। कोई सा भी बैच यहां पर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। शुरुआत हम लोग करेंगे पहले क्वेश्चन से, और सारे के सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं 2019 और 20, 18, 19, 20 के यही क्वेश्चन कराऊंगा, इससे बाहर के क्वेश्चन मैं आप लोगों को नहीं कराने वाला अभी फिलहाल तो, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है। बढ़िया बढ़िया चीजें सिखाऊंगा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ क्वेश्चन लिखा आंसर बता आगे बढ़ गए, नहीं, डिटेल्ड एनालिसिस आप लोगों को मिलेगा हर एक क्वेश्चन का। और क्लास कैसी लगती है कमेंट कौन करके बताएगा भैया, कमेंट कर दीजिएगा लास्ट में, ठीक है। चलिए अभी फिलहाल पढ़ लेते हैं। सबसे पहला शब्द हम लोग देखेंगे, यहां पर लिखा है, देखो ONE WORDS में क्या होता है कि स्टेटमेंट लिखा होता है ऊपर और ऑप्शन में होते हैं वर्ड्स, तो आप लोगों के लिए आसान भी होता है, ठीक है, बहुत ज्यादा आसान भी होता है, बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता है, दिमाग वो लगा करके आपसे क्वेश्चन पूछता है। हालांकि लेकिन ये भी डिफिकल्ट पार्ट होता है, ऐसी बात नहीं है। One who pretends to be what he is not, मतलब कहने का प्रिटेंड्स का मतलब होता है बनकर दिखाना। एक ऐसा व्यक्ति जो आपको कुछ और बन के दिखाएगा जो कि वो नहीं है। जैसे कोई आ गया वर्दी पहन के और एक्चुअली वो पुलिस वाला नहीं है, उसको बहरूपिया बोलते हैं, नहीं बोलते हैं, समझ रहे, वो आपसे पैसे मांगने आ जाता है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? ऐसे व्यक्ति जो एक्चुअल में वो नहीं है और वो बन के दिखा रहा है, हम इसको बोलते हैं क्या भैया? आप में से अगर किसी को भी पता है तो आप लोग अपने मन में आंसर कर लो और चाहो तो कमेंट करके भी बता सकते हैं ऑफलाइन। फिलहाल मैं आपको बता दूं, ऐसे लोगों को हाइपोक्रेट बोला जाता है, पाखंडी। पाखंडी मतलब जो ढोंग करते हैं, ठीक है, जो एक्चुअल वो नहीं है वो बन के दिखाते हैं, ऐसे लोगों को हाइपोक्रेट बोलते हैं। बाकी का इसका आंसर तो हो गया ऑप्शन नंबर बी मेरे भाई। और जो बाकी के तीन वर्ड्स हैं इनका क्या, इनके मीनिंग्स हम लोग साथ के साथ लेके चलेंगे, क्योंकि पता नहीं है कल को वो इसका क्वेश्चन पूछ ले, कल को वो इसका क्वेश्चन पूछ ले, क्योंकि यहां पर इंपॉर्टेंट तो भैया ये वर्ड भी है। अब इसमें से दो वर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हालांकि क्रिएटर और डायरेक्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि बहुत ज्यादा कॉमन वर्ड्स हैं ये दोनों, बट हाइपोक्रेट और एक्रोबेट ये most most repeated one words हैं, वो इसका भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। एक ऐसा व्यक्ति जो तार पर या रस्सी पर चल चल के लोगों को एंटरटेन करता है, उस व्यक्ति को क्या कहते हैं? रस्सी पर डांस करता है, कभी करतब दिखाता है, उस व्यक्ति को क्या कहते हैं? एक्रोबेट, जिसको हिंदी में नट कहा जाता है। समझ रहे हो मेरी भाषा भाई साहब? तो इतने बढ़िया बढ़िया सवाल आप लोगों को कराने वाला हूं। डायरेक्टर होता है जो आपको डायरेक्शन देता है कि भैया इधर चलो, ऐसे करो, वैसे करो, ये होता है पाखंडी। और क्रिएटर होता है किसी भी चीज को बनाने वाला, बिल्ड करने वाला। उम्मीद है कि आपको पहला वाला फॉर्मेट बहुत अच्छे से क्लियरली समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। A place where ruins sorry nuns live and work, एक ऐसी जगह जहां पर नन्स काम करते हैं। नन तो आप जानते हैं, जैसे चर्च में पादरी होते हैं, ऐसे ही एक धर्म की जो आ, महिला कार्यकर्ता होती हैं उनको नन बोलते हैं, ठीक है। तो नन जहां पर रहती हैं और वहां पर काम करती है, उस जगह को हम लोग क्या कहते हैं? ये यहूदियों का शायद या ईसाइयों का होता है, इतना मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन आपको पता तो चल ही गया होगा कि नन कौन होते हैं, ठीक है। हालांकि क्रिश्चियन में ही होते हैं। बताओ भाई, सभी लोग जवाब देंगे, ठीक है, सोचो और बताओ। तो उस जगह को हम लोग क्या कहते हैं, क्या उसको कन्वेंट कहेंगे या डॉर्मेट्री कहें, डॉर्मेट्री कहेंगे? सारे के सारे वर्ड इंपॉर्टेंट याद रखना है, इसको भी मैं डिटेल में एनालिस, जो है एनालाइज कराऊँगा। बहुत छोटी सी चीज़ है लेकिन इसमें कंफ्यूजन बड़ी होती है। हॉस्टल होना चाहिए तो आपको पता तो चले गया होगा, अगर नहीं पता है तो कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा, ठीक है। कॉन्वेंट का मतलब क्या होता है? कॉन्वेंट स्कूल आपने सुना ही होगा। तो कॉन्वेंट क्या होता है भैया? इसका मतलब होता है वैरागियों का मठ, एक तरीके से जो ईसाइयों का जो मठ होता है जहां पर नन लोग रहते हैं, काम करते हैं अपने धर्म से रिलेटेड, उस जगह को हम लोग क्या कहते हैं? कॉन्वेंट कहते हैं, ठीक है। दूसरी चीज आप लोगों ने डॉर्मेट्री शायद ना सुना हो, आपने हॉस्टल सुना होगा। तो हॉस्टल और डॉर्मेट्री दोनों एक दूसरे के सिनोनिम होते हैं। तो कभी-कभी याद रखना, ये ONE WORDS में आपसे डॉर्मेट्री वाला क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, इसको टिक कर लीजिएगा। मेरा कहने का मतलब ये नहीं होता है कि मैं आपको टॉप 25 करा रहा हूं, जो ऊपर वाले स्टेटमेंट लिखे हैं सिर्फ यही इंपॉर्टेंट है, नहीं भाई, ऐसा नहीं है कि आपके एग्जाम में यही पूछा जाएगा, ये तो पूछा जा चुका है। हो सकता है वो इसके ऑप्शंस में से किसी भी एक वर्ड को एज आंसर आपसे पूछ ले, इसका दूसरा स्टेटमेंट बना के पूछ ले, तो भी आप लोगों का ये क्वेश्चन आपके मतलब का ही है। ऐसा नहीं है कि मैंने ये कराया है और ये नहीं कराया तो इसका मतलब आ, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है तो सर आपने पढ़ाया नहीं, भाई मैंने तो सब कुछ पढ़ाया है। या फिर हाँ ऐसा हो सकता है कि मैंने सिर्फ ए और बी ऐसे टिक करके आगे निकल गया, तो मेरी गलती हो सकती है, ठीक है। तो ऑप्शंस को भी क्लियरली डिस्कस इसीलिए कराया जाता है, स्पेशली मैं कराता हूं, बाकी मुझे पता नहीं, लेकिन कराना चाहिए, ठीक है। हाँ, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बाकी देखो क्वार्टर और क्वार्टर्स में कंफ्यूजन हो जाती है, याद रखना। वो यहां पर क्वार्टर लिखेगा तो क्वार्टर का मतलब होता है वन बाई फोर्थ क्वार्टर, ठीक है। और क्वार्टर्स में एस लगा होगा तो ये होता है जो सरकारी दफ्तर वालों को जो कमरे मिलते हैं रहने के लिए, जो घर मिलता है, स्पेशली सेना वालों को मिलता है, वैसे सारे के सारे मतलब कर्मचारियों को मिलता है, तो उसको क्वार्टर्स बोलते हैं, ठीक है, कमरे। आगे चलेंगे, एक और स्टेटमेंट लिखा हुआ है, building where an audience sits. एक ऐसी जगह जहां पर ऑडियंस बैठती है, श्रोतागण, श्रोतागण जहां पर बैठे होते हैं। एक तो ऑडियंस हो गया, ये भी आप लोगों से पूछ सकता है कि ऐसे लोग जिनको किसी एक प्रवचन में, एक प्रवचन को सुनने के लिए, एक स्पीच को सुनने के लिए लोग बैठे होते हैं, उनको क्या कहते हैं? उसको ऑडियंस कहते हैं, ठीक है। वो अपनी स्टेटमेंट बना देगा english में। और ऐसी जगह जहां पर ऑडियंस बैठी होती है किसी स्पीकर को सुनने के लिए, उस जगह को क्या बोलते हैं? तो ऑडियंस जहां बैठती है उसको ऑडिटोरियम बोलते हैं। आप लोगों को पता होना चाहिए, हर स्कूल में, हर कॉलेज में एक ऑडिटोरियम होता है जहां पर सारे के सारे लोगों को बुला करके कभी-कभी क्या होते हैं, वहां पर फंक्शंस होते हैं, ठीक है।
हाँ, एनुअल फंक्शन वगैरह। तो यहाँ पर ये ऑडिटोरियम हो जाएगा, इसका आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बाकी के जो वर्ड्स हैं ना उनका भी आपको एक्सप्लेनेशन देना है। जैसे आयल होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से सुन लो भैया, ध्यान से सुन लो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने ना सिर्फ यहां पर तीन वन वर्ड कराए, मैंने यहां पर अभी तक आपको बारह, बारह ONE WORDS करा दिए, बारह, बारह ONE WORDS करा दिए, क्योंकि चार इनके ऑप्शंस भी तो हैं और बारह में से कम से कम आठ तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। चार हल्के में ले लो भले ही, लेकिन आठ को हल्के में मत लेना, क्योंकि यहां पर जो आयल है ये पता नहीं कितनी बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, छोटे-छोटे एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, बड़े-बड़े एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो आयल क्या होता है, जैसे मान लो आप बस में या ट्रेन में, बस में या ट्रेन में या किसी भी जगह आप यात्रा कर रहे हैं, तो आपने देखा होगा चारों तरफ सीट्स लगी होती हैं बैठने के लिए। जैसे आप किसी फंक्शन में गए तो वहां पर जो सीट लगी होती है उसमें बीच में एक रेड कारपेट बिछा होता है, या कभी एक छोटी सी जगह होती है, भागवत में बैठे हो या कहीं किसी फंक्शन में बैठे, चारों तरफ सीट है और बीच में एक छोटा सा गलियारा होता है। जैसे इधर सीट लगी हुई है, ये सीट लगी हुई है, ठीक है, बस में, और बीच में एक छोटा सा गलियारा है, इधर सीट लगी हुई है। तो इस जगह को ना, जो खाली जगह आने जाने के लिए जो बनी होती है, इसको आइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? एजाइल और आइजल ऐसे मत पढ़ना, इसको आइल पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं इसको? आइल पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब होता है कि सीटों के बीच की जो एक गलियारा सा होता है उसको आइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? आइल बोलते हैं। क्लियर है? हैंगर क्या होता है? जिसपे आप कपड़े टांगते हो। और जिम्नाजिज्म, जिम्नाजिज्म क्या होता है? जिम्नास्टिक से रिलेटेड होता है, जिसमें लोग करतब दिखाते हैं, ठीक है, अपना व्यायाम करके जो उसकी जो एक गेम भी होता है, ठीक है, जिम्नास्टिक आप लोगों को पता ही होगा। तो ये होता है व्यायामशाला, एक ऐसी जगह जहां पर जिम्नास्टिक किया जाता है। क्लियर है मेरे भाई? तो उम्मीद है कि आपको हर एक चीज समझ में आ रही होगी। और मेरा एक ही उद्देश्य है कि आपको जो कुछ भी सिखाऊं, क्योंकि सिखा मैं वही रहा हूं जो आपके मतलब का है, और जो मैं सिखाऊं वो आपको समझ में आ जाए, ये मेरा उद्देश्य है। अगर मेरा उद्देश्य पूरा हुआ ना भाई, तो सच बता रहा हूं मैं आपका उद्देश्य जरूर पूरा करवा दूंगा। english की वजह से आपका एग्जाम नहीं रहेगा, इतनी मैं गारंटी ले सकता हूं। लेकिन उसके लिए आपको मेरे कदमों पे चलना पड़ेगा, जैसा मैं आपको कहूंगा, क्योंकि गाइड करना भी एक पढ़ाई होती है, ठीक है। अच्छी गाइडेंस भी एक आप लोगों का, अ, फर्ज होता है। पढ़ाई के साथ साथ, मेहनत के साथ साथ आपको अच्छी गाइडेंस भी मिलना जरूरी है। प्रॉपर गाइडलाइन के साथ अगर पढ़ाई करते हो ना तो उसका फायदा होता है। चलिए, जैसा बताएं वैसा करते चलना, सच में आप अपनी मंजिल तक पहुंचोगे और हम पूरी अप, आपकी जो है मेहनत कर, वो करेंगे, क्या बोलते हैं, सहायता करेंगे। A book of names and addresses, एक ऐसी किताब होती है जिसमें लोगों के नाम और उनके एड्रेसेस लिख लेते हैं हम लोग कि भाई ये कहाँ का है और क्या नाम है इसका, ठीक है। तो जनरली इनके अपने ग्रामेटिकल नेम्स होते हैं, साइंटिफिक नेम्स होते हैं, इनके पर्टिकुलर नेम्स होते हैं। ऐसे तो आप कुछ भी बोल सकते हैं, ऐसे तो आप एक स्टेटमेंट की जगह कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन इनके, इनके कुछ कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स होते हैं, इनके कुछ अपने हक होते हैं इस तरह के क्वेश्चंस के। जैसे अगर आप चाहो तो इसको डायरी भी बोल सकते हो, क्योंकि सर मैं तो अपनी डायरी में, अ, लोगों के नाम और एड्रेस लिखता हूं, तो कोई दिक्कत थोड़े ना है भाई, आप डायरी लिख लो। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इनके कुछ खुद के अपने एक ऑथेंटिक नाम होते हैं, ग्रामेटिकल नाम होते हैं, english लैंग्वेज के पर्टिकुलर कुछ नाम होते हैं जो हम लोग हमेशा से यूज करते हैं। इसीलिए तो हमें पढ़ाई करना जरूरी है कि असल में हो क्या रहा है, सिलेबस में चल क्या रहा है, ठीक है, वरना तो आप डायरी भी लगा के आ जाओगे। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे भैया, इसको कहेंगे डायरेक्टरी। डायरेक्टरी सुनने में आपको लग रहा होगा ये इसका जो है आंसर हो ही नहीं सकता, लेकिन असल में यही इसका आंसर है। डायरेक्टरी का मतलब होता है निर्देशिका, ठीक है। हालांकि एक ऐसी, आ, जो है किताब होती है जिसमें लोगों की जो है नाम और उनके एड्रेसेस लिखा जाता है। सुनने में आप डायरी भी लगा सकते हो, ठीक है, डायरी की जगह यहाँ पर डायरी लिख लेना, ठीक है। बाकी आप लोगों को पता है डिक्शनरी क्या होता है, शब्दकोश होता है, जर्नल क्या होता है, दैनिक पत्र होता है, ठीक है, जर्नलिज्म और जर्नलिस्ट समझ रहे होंगे आप लोग, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना डायरेक्टरी को ही क्या बोलते हैं, एक ऐसी किताब जिसमें लोगों के नाम और उनके एड्रेसेस लिखे होते हैं। Something which leads to that death, अगर कोई काम आप करने जा रहे हो और आपको पता है कि इस काम में हद से ज्यादा जोखिम है, इवन इसमें मौत भी हो सकती है। साइनाइड टेस्ट करने जा रहा हूं मैं, इसका टेस्ट बताऊंगा कैसा है, आपको पता है इसका अंजाम क्या होगा, पता है ना, उसके बावजूद भी आप उस काम को कर रहे हो तो उसका अंजाम क्या होगा, उसको हम क्या बोलेंगे कि भाई ये कार्य कैसा है, फैटल है, ट्रायल है, विटाल है या पैनल है। भैया सबको पता है फैटल है। फैटल मतलब सनी देओल, फैटल मतलब सनी देओल। भाई पाकिस्तान में जाकर है ना क्या करना, हैंडपंप उखाड़ के सबको उखेड़ना, समझ रहे हो ना मेरी बात। तो उसको अब आपको याद तो आ ही गया होगा फैटल को याद कैसे रखना है, सनी देओल से, समझ गए मेरी बात। तो फैटल का मतलब होता है घातक। क्या मतलब होता है भाई, घातक होता है, मतलब हद से ज्यादा खतरनाक, इवन इतना खतरनाक कि आपकी उसमें मौत भी हो सकती है, ठीक है। चलिए, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। बाकी ट्रायल तो आप जानते हैं सर, एक ट्रायल क्लास दे दो हमें, ठीक है, एक सैंपल क्लास दे दो, तो ट्रायल वो होता है परीक्षण वाली चीज। विटाल होता है बहुत बड़ा बोल सकते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट भी बोल सकते हैं। पेनल्टी से बना है, पैनल मतलब दंड और फैटल मतलब घातक। आगे बढ़ जाओ, सारे के सारे MTS के क्वेश्चन है 2019 में पूछे गए हैं, ठीक है भैया, 2019 के सारे के सारे MTS के क्वेश्चंस में यहाँ पर आपको डिस्कस करा रहा हूँ। Something no longer in use, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऊपर इंपॉर्टेंट टिक करो इसको। सारे के सारे MTS वाले, सारे के सारे दिल्ली पुलिस एचसीएम वाले, और सारे के सारे एयरफोर्स वाले, एनडीए वाले, sscchsl और स्टेनोग्राफर, कोई ऐसा एग्जाम नहीं होगा जो आप open study से english पढ़ने के बाद आप लोग कभी भी english में कमजोर फील करोगे, ठीक है। बस आप लोग सावधानी पूर्वक बढ़िया तरीके से मन लगा करके एक तरफ से चीज़ों को समझते चलो, सीखते चलो, पढ़ते चलो, पढ़ने की इच्छा अंदर लेकर के आओ, फिर आगे बहुत कुछ अच्छा होगा आपके जीवन में, ठीक है। तो ध्यान से सुनना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कैसे है भाई, देखो मैं दिखाता हूँ। 2013 से लेके अभी तक रिपीट होते आ रहा है, 2019 तक अभी तक इसने पीछा नहीं छोड़ा है, तो अभी आगे भी इससे बहुत सारी उम्मीदें कर सकते हैं। 2017 से, सॉरी 2013 से नहीं, 2017 से 17 के प्रीवियस ईयर पेपर लगाए हैं मैंने, 17, 18, 19, 20 अभी तक, और 15 के भी क्वेश्चंस लगाए हैं। तो उसमें मुझे ये वर्ड ऐसे रट गया है कि सपने में भी पूछ ले, ये क्या ऐसे ऐसे सैकड़ों शब्द हैं जो मुझे अभी तक ऐसे याद हो गए हैं एसएससी की फील्ड के, एसएससी एग्जामिनेशन के पुराने शब्द कुछ ऐसे हैं जो मेरे दिमाग में सेट हो गए हैं। तो ऑब्सोलेट का मतलब होता है आउटडेटेड। कोई ऐसी चीज़ है जो आउटडेटेड है, मतलब कि जो अभी ट्रेंड में नहीं है, अभी फैशन में नहीं है, अभी वर्क्यू में नहीं है। ये इनके अपोजिट मीनिंग से जो मैं आपके सामने बोल रहा हूँ, ट्रेंड, फैशन, मतलब कोई ऐसी चीज़ है जो पुराना हो गया। जैसे अभी वेल बॉटम के कपड़े कोई पहनता, पैंट वेल बॉटम स्टाइल में नहीं पहनता सर, कौन पहनते थे? अभिषेक बच्चन जी पहनते थे, अब नहीं पहनते, अब दोबारा ट्रेंड आ रहा है शायद, अब थोड़ा थोड़ा आना लग गया है। तो अब ऐसा हो गया है कि मतलब कोई ऐसी फैशन है, कोई ऐसी चीज़ है जो अभी फिलहाल जो है ट्रेंड में नहीं है, मतलब पहले चला करती थी, पुरानी कोई चीज़ है तो उसको ऑब्सोलेट बोलते हैं। अब उसको ज़्यादातर लोग यूज़ नहीं करते। जैसे जो स्कूटर है, पहले वाला जो स्कूटर है वो खत्म हो गया, अब स्कूटर जो है कैसे चल रहा है, स्कूटी बन गया, स्कूटर को स्कूटी बना दिया, समझ गए। वो चेतक वाला स्कूटर आता था पहले, वो नहीं चलता अब। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो पुरानी हो गई, ऑब्सोलेट हो गई। तो आंसर तो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अब इसमें सिर्फ मैंने बी ही टिक नहीं किया है, आपके लिए सिर्फ यही जरूरी नहीं है, इसके साथ साथ आपकी कुछ और भी चीज़ें जैसे ऑब्सोलेट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वोकेबलरी का वर्ड है, कई बार रिपीटेड, ऐसी वोकेबलरी करा रहा हूं जो हद से ज़्यादा रिपीटेड है। आप अगर 10 तारीख तक अगर आप में से आपका एग्जाम है किसी भी डेट को, तो आप आराम से इस क्लास को ना दो बार देख करके जाना, दो बार क्लास को देख करके जाना, क्योंकि मैंने जो जो क्लास दी है ना उसमें से पूरी पूरी वोकेबलरी सारी की सारी, एक एक तो अभी अभी कुछ दिन पहले ही क्लास कराई उसी में से अभी एक और इसमें क्वेश्चन कराऊंगा जो अभी दो दिन पहले एग्जाम में पूछा गया है, परसों के एग्जाम में, ठीक है, CHSL में। ओमनीपोटेंट क्या होता है? पोटेंट का मतलब जानते हो? पोटेंशियल यानी कि ताकत, पोटेंशियल से बन गया पोटेंट, मतलब एक ऐसा, ओमनी का मतलब होता है सारा, पूरी जगह, मतलब कंप्लीट। तो ओमनीपोटेंट का मतलब हो गया एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास बहुत सारी पावर है, सारी पावर उसी के हाथ में है, तो उसको ओमनीपोटेंट बोलते हैं। ओमनी प्रेजेंट लगा लो, ओमनी वोरस लगा लो, सब कुछ खाने वाला, प्रेजेंट मतलब सब जगह रहने वाला। ओमनी पोटेंट बोलोगे तो सर्वशक्तिमान हो जाएगा, समझ गए।
ओमिनस होता है कोई अशुभ चीज हो जाती है। अपशकुन सुना होगा कि यार ऐसा मत करो, ये अशुभ माना जाता है, तो उसको ओमिनस, ओमिनस बोला जाता है। ऑब्जरेट होता है जिद्दी, स्टबॉर्न, ठीक है। ऑब्जरेट का मतलब होता है स्टबॉर्न, यानी कि जिद्दी, अपनी बात पर अड़े रहने वाला। An area of grassland where animals graze, एक ऐसी जगह जहां पर बहुत सारी घास है और वहां पर एनिमल जो है घास खाने जाते हैं, चरने जाते हैं, उसको हिंदी में चारागाह कहते हैं। SSC MTS 5/8/2019 फर्स्ट शिफ्ट, क्या उसको आप फॉरेस्ट बोलोगे, पार्क बोलोगे, गार्डन? पार्क और गार्डन आपको पता है ये बनाए जाते हैं लोगों की सुविधा के लिए। पार्क हो गया, इसको ग्रासलैंड डिजाइन किया जाता है जिससे हम इसको यूज में ले सकें। एक ऐसी जगह, खाली जगह पड़ी होती है जिसमें बहुत सारी घास अपने आप होती है और उसमें जो है आ, मवेशी जो होते हैं, मतलब जितने भी आ, जो एनिमल्स होते हैं वो अपनी मर्जी से घास चरने जाते हैं, तो उसको मीडो बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है? उसको मीडो बोला जाता है, घास का मैदान, या उसको क्या बोल सकते हैं, घास का मैदान बोलेंगे। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। गार्डन होते हैं और पार्क होते हैं जो हमें हमारे द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है। और फॉरेस्ट तो जंगल होता है, जंगल में लोग रहते हैं, ठीक है। पार्क हो जाएगा और आपका गार्डन हो जाएगा, इनको बाग बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका फिर से परफेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी लोग लाइक और शेयर ये आप लोगों के काम है, इनको कर दिया करो ईमानदारी से। वीडियोस पे लाइक आप लोगों का सबसे पहले लाइक आना चाहिए, जिससे आपकी प्रेजेंट लगती है कि हाँ चलो मैंने क्लास देख ली और मैं क्लास देखना शुरुआत जो है शुरू कर रहा हूँ, स्टार्ट कर रहा हूँ, तो आप लोग लाइक बटन दबा दिया करो, है ना। क्लास खत्म होने के बाद कमेंट करके बताया करो कि आपको और किस चीज़ की नीड है, आप किस तरह की क्लासेस चाहते हैं, आपको कोई इंक्वायरी है, आपका कोई डाउट है, कुछ भी है, आप लोग कमेंट करो और मुझे बताओ, ठीक है। और चैनल पर अगर आप लोग नए आ रहे हो, पहली बार क्लास देख रहे हो, रेगुलर क्लास चाहिए, क्लास पसंद आ रही है, एक्स्ट्रा क्लासेस चाहिए, कुछ और चाहिए, यू कैन सब्सक्राइब और you should subscribe, you must subscribe open study channel right now. अभी अगर अभी आप मुझे सुन रहे हो तो अभी सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। चलिए, एन इंटरनल और एक्सटर्नल फ्रेमवर्क ऑफ बोन्स, चाहे तो अंदरूनी या बाहर बाहरी जो हमारा स्ट्रक्चर ऑफ बोन्स होता है, हड्डियों का जो ढांचा होता है, कंकाल जिसे हम लोग कहते हैं, उसका एक साइंटिफिक नाम होता है, एक शब्द में जिसको बोलते हैं, पूरे स्टेटमेंट को एक शब्द में बोला जाता है, उसको क्या कहते हैं english में? क्या उसको स्किन बोलोगे? यार ये तो आंसर ही नहीं होगा, क्योंकि स्किन का मतलब होता है त्वचा। स्पिन हो सकता है भैया, स्पिन भी नहीं होगा, समझाऊंगा अभी। स्कल हो सकता है, नहीं होगा, इसका भी मीनिंग समझाऊंगा, ये भी वन वर्ड में पूछा जाता है, ठीक है। स्केलेटन बोला जाता है, इसको क्या बोला जाता है? स्केलेटन। स्केलेटन का मतलब होता है ढांचा, जो हड्डियों का कंकाल होता है। जब इंसान आ, जल जाता है, कुछ भी हो जाता है, उसकी सिर्फ हड्डी हड्डी भूतों का जैसा लगता है कंकाल, आपने देखा होगा हॉरर फिल्मों में, तो उस कंकाल को हम लोग क्या कहते हैं? स्केलेटन बोले, बोलते हैं, ठीक है। बाकी स्पिन और स्कल मैं आपको समझा देता हूं। स्पिन तो जानते हैं, ठीक है, स्पिन ये रीढ़ की हड्डी होती है, और स्कल होता है ये खोपड़ी, ठीक है, ऊपर का ये जो, जो ढांचा होता है, और स्किन होती है आपकी त्वचा। उम्मीद है कि आपको सब कुछ अच्छे से, आराम से, प्यार से समझ में आ रहा होगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें। Full of criticism and mockery, अगर आप किसी की बहुत ज़्यादा बुराई कर रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं हद से ज़्यादा, तो उसको क्या कहते हैं? एक शब्द में आप क्या कहोगे? मोकरी का मतलब होता है हम किसी की मजाक उड़ाते हैं, वो वो भी उपहास के रूप में, ऐसा नहीं कि सिर्फ हंसने के लिए, हम उसकी बेइज्जती टाइप करते हैं फिर हंसते हैं, उसको बोलते हैं। तो बताओ उसको क्या कहोगे? इयोलॉजी, ये इसका ऑपोजिट हो जाएगा, प्रेज भी इसका ऑपोजिट हो जाएगा, और सेटायर और क्लिच दोनों मिलते जुलते से हैं हल्के फुल्के, लेकिन इसमें से जो सही आंसर होगा सेटायर और डेरिशन, ये आप लोगों ने सुने होंगे, सेटायर हो गया, डेरिशन हो गया, ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम होते हैं, ठीक है। दोनों में से कुछ भी आता आप दोनों में से एक आंसर टिक कर सकते थे। तो इसका मतलब होता है किसी का उपहास उड़ाना, किसी का उपहास उड़ाना या हास्य व्यंग्य, मतलब कि हमने किसी के ऊपर कोई कमेंट कर दिया और हंसे जा रहे हैं, हंसे जा रहे हैं, हंसे जा रहे हैं बेवजह, तो आप उसको कहोगे सेटायर, ठीक है, ये आपका वर्ब की तरह यूज किया जाता है। प्रेज का मतलब होता है किसी की तारीफ करना, इयोलॉजी का मतलब होता है एक अच्छी आवाज़, सुरीली आवाज़। अगर आप किसी से बात कर रहे हैं ना तो आपकी बातों में, आपकी आवाज़ में, आपकी जो भी आप बोल रहे हो उसमें इंटरेस्ट ले रहा है, मज़ा आ रहा है, अच्छा लग रहा है, उसको बोलते हैं इयोलॉजी, ठीक है। और क्लिच होता है ठप्पा, मतलब कि ऐसे ही किसी को समझ जाओ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ग्रुप ऑफ सिंगर्स, ये ग्रुप्स मैं आपको इकट्ठा किसी दिन रूट वर्ड में सिखा दूंगा, सॉरी रूट वर्ड नहीं बोलेंगे उनको, ग्रुप्स वाले, ग्रुप्स वाले ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ग्रुप भी आपसे पूछे जाते हैं, तो मैं पूरी की पूरी एक लिस्ट, जैसे मैंने आप लोगों को क्रेजी वाले वर्ड कराए हैं, साइड वाले, लॉजी वाले, ऐसे ही मैं सारे के सारे ग्रुप्स, सारे के सारे वॉइस, सारे के सारे साउंड जो होते हैं ना, ये सब करा दूंगा इकट्ठे, ठीक है। अभी फिलहाल आप लोग एक एक क्वेश्चन का जवाब दो, क्योंकि ये वो क्वेश्चन है जो आपके एग्जामिनेशंस में पूछे जा चुके हैं। MTS के सारे के सारे क्वेश्चन है, तो आराम से आप CHSL, दिल्ली पुलिस और MTS का पेपर इन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ करके देने जा सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सब कुछ ये इसी से हो जाएगा, लेकिन हाँ जो मैं पढ़ा रहा हूं ये व्यर्थ नहीं जाएगा, ठीक है, फायदा बहुत होगा आपको। तो बताओ, कोयर्स बोलते हैं या काउंसिल बोलते हैं, जूरी बोलते हैं या ऑर्केस्ट्रा बोलते हैं? देखो आपको सुनने में लग रहा होगा काउंसिल भी थोड़ा थोड़ा सा लग रहा है, लेकिन ऑर्केस्ट्रा ज़्यादा लग रहा है, ये हमने बहुत बार सुना है, लेकिन ये आपने सुना नहीं है। अब जो आपने सुना है वो आप आंसर लगा दोगे, क्योंकि आपके गली मोहल्ले में ऑर्केस्ट्रा वाले आते रहते हैं। लेकिन ऑर्केस्ट्रा में और ग्रुप ऑफ सिंगर्स में थोड़ा फर्क होता है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका सटीक जवाब होगा कॉयर्स। कॉयर्स का मतलब होता है गायक मंडली, यानी कि वो सब लोग सिंगर होते हैं। हालांकि उनकी सुविधा अनुसार वो सब लोग अपना काम कर लेते हैं, लेकिन वो सारे के सारे सिंगर्स होते हैं। यानी कि जैसे मान लो यहाँ पांच सिंगर्स का जो है सिंगर्स को बुला लिया और उनका एक इंटरव्यू चल रहा है, तो आप उसको कहोगे group of singers is called choirs, ठीक है। मतलब ये बहुत सारे लोग हैं, सारे के सारे सिंगर्स हैं। लेकिन ऑर्केस्ट्रा होता है कंप्लीट सेट, कंप्लीट सेट मतलब कंप्लीट बैंड, जिसमें सब तरह के लोग होते हैं। जो जो आपका जो बजाने वाला है, जैसे तबला वाला है तो तबले वाले को सिंगिंग नहीं आती, वो सिर्फ तबला बजा सकता है, ठीक है, उसको ऑर्केस्ट्रा बोलते हैं। उसमें सिंगर एक ही होता है, एक या दो जो भी है। काउंसिल मतलब होता है अपना परिषद, ठीक है, एक सभासद जो होती है। और ज्यूरी होता है जज यानी कि पंचायत। क्वायर होते हैं गायक मंडली। फुर्ती में आगे बढ़ जाओ, the art of creating and arranging dances, एक ऐसी कला जिसमें लोगों को डांस सिखाया जाता है या डांस क्रिएट किया जाता है, नए स्टेप्स बनाए जाते हैं, किस तरह से हमें कौन सी बीट पर किस तरह से डांस करना है। तो what is the actual one word of the of this statement, इस स्टेटमेंट का वन वर्ड में आपको आंसर करना है। आपके पास ऑप्शंस हैं, एक है जियोलॉजी, क्या जियोलॉजी इसका आंसर होगा, क्या सिस्मियोलॉजी इसका आंसर होगा, क्या कोरियोग्राफी इसका आंसर होगा, या कैलीग्राफी। और मैं आपको कहूंगा चारों के चारों इसमें सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं, एक भी ऐसा वन वर्ड नहीं है जो आपके पिछले एग्जामिनेशन में रिपीटेडली नहीं पूछा गया हो, एक बार नहीं चार चार बार नहीं पूछा गया हो, ऐसा कोई वन वर्ड नहीं है चारों में से। जियोलॉजी तो आप लोग पढ़ते ही हो, जियोग्राफी पढ़ते हो, तो वही जियोलॉजी या जियोग्राफी जो भी बोलोगे वो आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ऑब्वियसली आप लोगों को पता होगा, कोरियोग्राफर आप लोगों ने सुना होगा कि वो वाला एक्टर है, वो वाला डांसर है, वो वाला सिंगर है, उसके कोरियोग्राफर ये हैं, तो कोरियोग्राफी आप लोग जानते हो, ये तो इसका आंसर हो जाएगा। बाकी सिस्मियोलॉजी, सिस्मियोग्राफी भी बोल सकते हैं, सिस्मियोलॉजी भी बोल सकते हैं, ये भूकंप से रिलेटेड होता है। ये आपके सीजीएल एग्जामिनेशन में पूछा गया है। अभी जब हमने एनालिसिस कराया था सीजीएल 2021 का, ठीक है, टॉपर्स के साथ पार्टी तो हमने नहीं करी, लेकिन वो क्वेश्चन कराए जो आपके सीजीएल एग्जामिनेशंस में पूछे गए हैं। भले ही हमारे इतने सारे स्टूडेंट जो है 2022 में जितना, 21 में जितने भी लोगों ने पेपर दिया है, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट जो है सेलेक्ट नहीं हुए हैं, लेकिन उनमें से बहुत सारे कम लोग हमारे पास आ पाए, कोई बात नहीं है। लेकिन हमने पार्टी तो नहीं करी, लेकिन बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस करा दिए जो सीधे सीधे यहाँ से जाकर के पढ़े दो दिन पहले, तीन दिन पहले, और जाकर के एग्जाम में आ गए, ठीक है। CHSL में ये क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, सीजीएल में पूछा गया, CHSL में पूछा गया। तो भाई साहब बस आप ये ध्यान रखो कि भले ही टाइम लग जाए, थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा लग जाए, रिसर्च ऐसी होनी चाहिए कि भाई साहब वो फिर खाली ना जाए, ठीक है, खाली नहीं जाना चाहिए। और अकेली मेरी तरफ से मेहनत करने से भी कुछ नहीं होगा कि सिर्फ मैं ही आप लोगों को जो है जड़ी बूटी पिलाता रहूं, थोड़ी बहुत आप लोगों को भी मेहनत करनी है, क्योंकि क्रिएटिविटी से ही काम नहीं चलेगा, सिर्फ मैं अकेला करता रहूं तो काम नहीं चलेगा, आपको भी थोड़ी बहुत अपनी तरफ से मेहनत करनी होगी, ठीक है। कोरियोग्राफी इसका आंसर हो गया, सिस्मियोलॉजी हो जाएगा भूकंप विज्ञान, और एक होता है कैलीग्राफी, मतलब अच्छी राइटिंग, सुलेखन जिसको बोलते हैं, सुलेखन बोलते हैं इसको, सुलेखन, अच्छी लिखने की जो कला होती है उसको कैलीग्राफी बोलते हैं। हर एक वर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये भी आ सकता है, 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 ठीक है। आगे बढ़ो, डिपेंडेंट मत होना किसी पर्टिकुलर एक चीज़ पर, एक व्यक्ति पर, एक टीचर पर डिपेंडेंट होने के बाद फिर आप लोग खुद से पढ़ना छो-, छोड़ देते हैं, ये दिक्कत हो जाती है। हम लोग सिर्फ आपकी सहायता कर रहे हैं, मदद कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, ठीक है, डायरेक्शन दे रहे हैं। आप लोग थोड़ी सी मेहनत करो, मेहनत आपको ही करनी है क्योंकि जॉब आपको मिलेगी भाई, पैसे आपके अकाउंट में आएंगे, सैलरी आपके अकाउंट में आएगी। आप सिर्फ एक मिठाई का डिब्बा लेके आओगे हमारे पास, वो भी आओगे तो, समझ गए। तो मेहनत किसको करनी है, आपको करनी है। अ वायलेंट विंड स्टॉर्म, भैया बहुत तेज वाली जो हवा आती है उसको हम क्या कहते हैं? एक तो होती है बहुत ही मतलब एज यूजुअल जो हमारी हवा चलती है उससे तेज, उसको हम लोग आंधी बोलते हैं। लेकिन एक आती है हद से ज़्यादा, तो स्टॉर्म जिस वर्ड में लगा हुआ ऑब्वियसली वो क्या हो जाएगा भैया, टेम्पेस्ट हो जाएगा, यानी कि तूफान हो जाएगा। टेम्पेस्ट का मतलब होता है बहुत तेज हवा, डेढ़ सौ किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से अगर हवा चल रही तो उसको तूफान बोलेंगे, जो सब कुछ उड़ा ले जाती है अपने साथ। वायलेंट मतलब उपद्रवी, उग्रवादी, ठीक है, भयानक। ड्रॉट और ड्रॉट देखो ए यू और ओ यू में तो थोड़ा थोड़ा फर्क होता है, ध्यान से सुन लो। ऊपर वाला जो ड्रॉट होता है ये होता है किसी भी चीज़ का स्ट्रक्चर, और ड्रॉट होता है सूखा, ड्रेंच का, ड्रेंच की जो है थर्ड फॉर्म सेकंड फॉर्म होता है ना ड्रॉट। एक होता है टेम्परेट, टेम्परेट का मतलब होता है नरम, एकदम विनम्र सा, मुलायम, सॉफ्ट, इजी। तो हर एक वर्ड आप लोगों की वोकेबलरी के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ONE WORDS में आपका ड्रॉट भी पूछा जाता है, टेम्पेस्ट भी पूछा जाता है। टेम्परेट आपका वोकेबलरी वाला वर्ड है, ड्रॉट भी आपका पहला वाला वोकेबलरी वाला वर्ड है। हर एक वर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपको इसका आंसर भी मिल गया, हर एक वर्ड का एक्सप्लेनेशन भी साथ के साथ मिलता जा रहा है। और अच्छी बात यह है कि आपको इसकी पीडीएफ भी मिलती है। पीडीएफ के लिए भी आपको open study टेलीग्राम चैनल पर जाना है, उसको ज्वाइन करना है। और open study एप्लीकेशन आप जाओगे तो वहां पर आपको क्या करना है, open study एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना अपने मोबाइल में, जिस पे आप लोगों को english के, मैथ्स के, रीजनिंग के कंप्लीट फाउंडेशन क्लासेस भी मिल जाती हैं बहुत ही कम फीस पे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। द हाईएस्ट पॉइंट, अपेक्स हो गया, पैरामाउंट हो गया, जेनिथ हो गया, क्लाइमेक्स हो गया, पीक हो गया, एक्मे हो गया, ये बहुत सारे ऐसे सिनोनिम्स हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और कई बार फ्रिक्वेंटली एग्जामिनेशन में, SSC एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं। पिनेकल हो गया और आपका, अ, बहुत सारे हैं, जितनी भी कोचिंग सेंटर्स के नाम है ना ज़्यादातर वो इसी नाम से जुड़े हुए हैं। तो याद रखना, जेनिथ इसका क्या हो जाएगा भैया, सबसे बड़ी चोटी, शिखर, ठीक है, शिखर बोल सकते हैं, आकाश चोटी जिसको बोलता है। पैराडाइज होता है स्वर्ग और हॉरिजन होता है क्षैतिज, ठीक है। आ, नादिर होता है, नादिर मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको भी आप लोग टिक करेंगे। देखो एक चीज जरूर आप लोग किया करो जब आप मेरी क्लास लेते हो, क्योंकि वोकैबुलरी में मैं हद से ज़्यादा रिसर्च करता हूँ भाई साहब, बहुत देर तक आप लोगों के लिए कंटेंट पर काम करता हूँ, तब जाके सेलेक्टेड कंटेंट लेकर के आता हूँ। डेली डेली गधों की तरह मेहनत करने से अच्छा है कि स्मार्टली कम मेहनत कर लो। स्मार्टली भले ही आप एक दिन बाद पढ़ो, दिन भर में दो घंटे पढ़ो, लेकिन वो दो घंटे ऐसे होने चाहिए ना जिनका मजा आ जाए, मतलब उनका रिजल्ट ऐसा आए एकदम निचोड़, समझ रहे हो। फालतू की दसवीं जो है इतनी सारी चीजें इकट्ठी करने से बढ़िया है कि थोड़ा सा, थोड़ा सा कंटेंट हो लेकिन हो दमदार, उससे आप ज्यादा से ज्यादा उम्मीदें कर सकते हो, ठीक है। तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ नादिर एक बहुत अच्छा वर्ड है। इसमें सिर्फ ना केवल आपको 25 वन वर्ड मिलेंगे, बल्कि 25 इंटू चार मतलब 100 ONE WORDS मिलेंगे आपको। कितने मिलेंगे? 100 ONE WORDS मिलेंगे भाई, 25 नहीं है ये, 100 है। पतन होता है, नादिर मतलब पतन होता है, गिरावट होती है किसी भी चीज में, उसको नादिर बोला जाता है। One who can not speak, एक ऐसा व्यक्ति जो बोल नहीं सकता उसको डम्ब कहा जाता है। डम्ब मतलब गूँगा होता है, ठीक है। डी मतलब बहरा होता है, समझ गए। क्वाइट मतलब होता है चुपचाप, हालाँकि ये बोल सकता है बट चुप है, लेकिन ये बोल नहीं सकता चाह कर भी, ठीक है, ये चुपचाप होता है, चुप। ऑर्फन होता है जिसके घर वाले नहीं होते, माँ बाप नहीं होते, अनाथ जिसे बोल सकते हैं। अच्छा, मोस्ट इंपॉर्टेंट एक और वन वर्ड आ गया, ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में कई बार फ्रिक्वेंटली पूछा जा चुका वर्ड है baby, B E V Y, baby. ये वाला अपना वाला बेबी मत लिख लेना, ठीक है, ये वाले बेबी की बात नहीं कर रहा, ये है बी ई वी वाई। ये पूछा जाता है स्मॉल ग्रुप ऑफ गर्ल्स, कुछ ऐसी लड़कियाँ होती हैं जो घूमती रहती हैं, मतलब स्कूल गर्ल्स या फिर कॉलेज गर्ल्स, एक छोटा सा ग्रुप होता है, तो लड़कियों के ग्रुप को बेबी कहा जाता है, याद रखना। ये वाला बेबी नहीं है भाई, वो वाला बेबी है, ठीक है भाई। हाँ, तो कुछ, हाँ, इसको बोलते हैं लड़कियों का, लड़कियाँ भी बोल सकते हैं इसको, चिड़ियों का भी ग्रुप बोला जाता है, ठीक है। चिड़ियाँ चहचहाती घूमती है ना, चिड़ियों का ग्रुप भी बोल सकते हैं, गर्ल्स का ग्रुप भी बोल सकते हैं, छोटा सा ग्रुप होता है। आगे बढ़ते हैं फुर्ती में, नेक्स्ट है ग्रुप ऑफ लायंस। देखो वैसे यहाँ पर आती है आपकी असली कंफ्यूजन, यहाँ से कंफ्यूजन शुरू होगी। यहाँ पर जो हर्ड वर्ड है ना, एक्चुअली इसको ध्यान से सुनो, ये आपको कैसे कंफ्यूज करते हैं ध्यान से सुनना। मैंने अभी अभी आपको बताया था कि कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो फैक्चुअल होती हैं, ग्रामेटिकल, कॉन्सेप्चुअल, साइंटिफिक, साइंटिफिक कैसे भी वो क्या होते हैं, फैक्ट्स होते हैं जो आपके स्ट्रक्चरली यूज किए जाते हैं और वो आपके एग्जामिनेशन में वैसे ही सही होंगे जैसे उन्होंने डिजाइन कर रखे हैं। इसीलिए हमें पढ़ने की तैयारी करने की पर्टिकुलर एक कोर्स के सिलेबस को कंप्लीटली पढ़ने की जरूरत पड़ती है, अदरवाइज तो फिर कोई भी पेपर दे करके सही हो सकता है, अच्छे से क्वेश्चन करके आ सकता है। अब यहाँ पर हर्ड का मतलब होता है ग्रुप, और ये स्पेशली ग्रुप किसी भी जानवर के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर किसी भी एक जानवर के लिए नहीं, हर किसी जानवर के लिए आप हर्ड यूज कर सकते हैं। सारे के सारे जानवरों को घूम, जो ग्रुप होता है उसको हर्ड बोलते हैं। ऐसे ही फ्लॉक होता है, फ्लॉक भी कई तरह से यूज किया जाता है। फ्लॉक होता है स्पेशली, स्पेशली इसको हम लोग सीप के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जो भेड़ों का ग्रुप होता है उसको फ्लॉक बोला जाता है। लेकिन इसके बावजूद भी और भी कई तरह से यूज किया जाता है, इसको भी हम लोग कई जगह यूज कर लेते हैं। ऐसे ही देखो यहाँ पर सीप के लिए फ्लॉक के साथ साथ हम लोग फ्लीट भी यूज कर लेते हैं, लेकिन पर्टिकुलरली फ्लीट किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, जहाजों के लिए यूज, यूज किया जाता है।
जो पानी के जहाज होते हैं ना, उनका जो ग्रुप होता है उसको फ्लीट बोला जाता है, जहाज़ों का बेड़ा। लेकिन उसके साथ साथ एक परसेंट सीप के लिए भी इस्तेमाल होता है। ये आपको कंफ्यूज करते हैं। ऐसे ही अगर आप चाहो तो यहाँ पर लॉयंस के लिए आप हर्ड यूज कर सकते हैं, नो इशू। बट अब हम आते हैं अपनी पुख्ता चीज़ों पर जिससे एसएससी सेटिस्फाइड होगा, एसएससी को जिससे सेटिस्फेक्शन मिलेगा वो चीज़ें कौन सी हैं सर, जिनकी वजह से हमारे क्वेश्चन गलत ना हो। ऐसे हमें वन साइडेड क्लियर कट बता दो कि इसका आंसर ये होगा और यही आपका सही होगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो। अगर लॉयंस लिखा हुआ है तो सुनने में आपको लग रहा है कि प्राइड जो है एक्चुअली सच में प्राइड नाउन भी होता है, वर्ब भी होता है। जब आप इसको वर्ब की तरह यूज करोगे तो इसका मतलब होता है गर्व करना, घमंड करना। नाउन की तरह यूज करते हैं तो बोलते हैं इसका मतलब गर्व और घमंड होता है। जब आप इसको वन वर्ड में पूछोगे तो इसका मतलब हो जाता है एक ग्रुप, शेरों का ग्रुप। स्पेशली टाइगर्स के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन टाइगर्स के लिए स्ट्रीट्स और ऐसे कुछ वर्ड होता है, मुझे अभी याद नहीं आ रहा। टाइगर्स के लिए अलग होता है। ये लॉयंस का है कि एक ऐसा ग्रुप जिसमें बहुत सारे शेर होते हैं, शेरों, शेरों का ग्रुप होता है ना, उसको प्राइड बोला जाता है। अब ये सुनने में अजीब सा लग रहा होगा कि सर प्राइड तो गर्व होता है, लेकिन यहाँ पर शेरों के लिए तो भाई हो रहा है। ये आपका एक्चुअल वर्ड है, यही आपका सही होगा। जब भी ऊपर लिखा हुआ मिले a group of lions is called pride, ठीक है। अच्छा, पैक जानते हो, पैकिंग करने वाला पैक होता है, किसी भी चीज़ का पैकेट, ठीक है, किसी भी नॉन लिविंग चीज़ का पैकेट, कोई सी भी चीज़, जैसे कि चार साबुन का एक पैक है, है ना, ऐसे करके। आंसर बता देता हूँ, आंसर बी हो जाएगा, बाकी के वर्ड्स को भी सुन लो। जैसे यहाँ पर हर्ड लिखा हुआ है तो ये हर्ड जो होता है ना वो स्पेशली झुंड इस्तेमाल करते हैं, झुंड बोलते हैं इसको। अब ये झुंड हो सकता है भेड़ों के लिए भी हो सकता है, अ, कुत्तों के लिए भी हो सकता है, किसी अदर जानवर के लिए भी हो सकता है, सारे जानवरों के लिए भी हो सकता है। हर्ड मीन्स ग्रुप, आप लॉयंस के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जब इसमें प्राइड दे रखा है तो सबसे पहले आप टिक करोगे प्राइड। क्लियर है? ओरली आप कुछ भी बोलो कोई दिक्कत नहीं, गलत नहीं होगा, बट आंसर आपको लगाना यही जो मैं आपको बता रहा हूँ। फ्लोक होता है स्पेशली भेड़ों का समूह, ठीक है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। अगला, ये सबसे जरूरी सूचना जो आप लोगों को देनी है वो ये है कि english का जो बैच है हमारा open study एप्लीकेशन पर चलता है, बिल्कुल फाउंडेशन क्लासेस की तरह। फाउंडेशन मतलब कि अगर आपको छोटी-छोटी चीज़ें नहीं आती हैं, आपका क्वेश्चन गलत होता है, आपको उसका रीजन लॉजिक नहीं पता है, इसका मतलब है कि आपने फाउंडेशन क्लासेस नहीं ज्वाइन करी हैं, आपने बेसिक से चीज़ों को नहीं पढ़ा है। तो हम आपके सिलेबस को अच्छे से कंप्लीटली पढ़ाते हैं, ए टू जेड जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, कुछ भी नहीं छूटेगा उसमें। उसकी फीस हम लोग थोड़ी सी चार्ज करते हैं क्योंकि आपको फैसिलिटी बहुत ज़्यादा देनी होती है, ठीक है। आपको special environment, without ads classes, ad free classes, ठीक है, आपको ऐड वहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगे, पीडीएफ, आपको स्टडी मटेरियल देना होता है, प्रॉपर गाइडलाइन, सब कुछ आपको, और कंप्लीट क्लासेस, रेगुलर क्लासेस, तो उसके लिए आपको फैसिलिटी चार्जेस देने पड़ते हैं, ठीक है। और इसमें से आप लोगों का मेंटेनेंस चार्ज होता है, बहुत ज़्यादा बेनिफिट हमें नहीं होता है, सिर्फ आप लोगों का फैसिलिटी चार्ज है, ठीक है। तो कोई भी निसंकोच होकर के आप लोग बैच परचेस कर सकते हैं, चाहे आप english का लीजिए, चाहे रीजनिंग का। रीजनिंग का आपको थ्री नाइन नाइन में मिल जाता है, ठीक है। और 599 में मैथ्स रीजनिंग english. अभी इस पे आप एक कोड भी लगा करके 20% डिस्काउंट भी ले सकते हैं, फ्लैट 20 ऐसे कोड डाल दोगे तो आपको 20% डिस्काउंट भी मिल जाएगा मेरी तरफ से कॉम्प्लीमेंट्री। आप कॉल मैसेज भी कर सकते हैं इन नंबर्स पे, ठीक है। कॉम्बो पैकेज भी हैं, मैथ्स english पढ़ना चाहते हैं या मैथ्स english रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं तो उनकी भी अलग अलग प्राइसेस हैं, ठीक है, जाकर के सर्च कर लीजिएगा। बाकी आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर और कमेंट, ये दो चार काम है आप लोगों को खुद कर लिया करो, ठीक है। जो लोग नए मुझे अभी आप पहली बार देख रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लें। A person pretending to be somebody he isn't, अभी अभी तो कराया था, देखो ये भी आपका पूछा गया है, इसमें और उसमें दोनों में फर्क है, ध्यान रखना। ये अलग अलग डेट में पूछा गया, अलग स्टेटमेंट है, थोड़ा थोड़ा सा उसमें डिफरेंस है, देखना, ठीक है। हाँ, इसके स्टेटमेंट में हल्का सा डिफरेंस नजर आएगा। तो ऐसे क्वेश्चन रिपीट होते हैं, उसने कुछ नहीं किया, वो एक्टिव में बना दिया, ये पैसिव में बना दिया है, तो इसका भी आंसर आप लोग हाइपोक्रेट लगाओगे। क्या लगाओगे? हाइपोक्रेट मतलब पाखंडी, एक ऐसा व्यक्ति जो असल में जैसा दिख रहा है वैसा नहीं है, है कुछ, दिख कुछ और रहा है। एरिस्टोक्रेट, एरिस्टोक्रेसी जानते हो? देखो इसका आंसर तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बाकी के जो वर्ड्स हैं इनका समझ लो। एरिस्टोक्रेसी एक ऐसी सरकार जिसमें रईस लोग सरकार को चलाते हैं, ऐसे लोग जो पढ़े लिखे हैं, धनी हैं, वो सरकार को चलाते हैं, उसको एरिस्टोक्रेसी बोलते हैं। और एरिस्टोक्रेट शासक को बोला जाता है। हाइपोक्रेट इसका आंसर हो जाएगा। कंजर्वेटिव क्या जानते हो? रूढ़िवादी, मतलब जो पुरानी चीजों को फॉलो करते हैं उनको कंजर्वेटिव बोलते हैं। ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेट, ब्यूरोक्रेसी वाले लोग होते हैं उनको ब्यूरोक्रेट बोलते हैं, यानी कि नौकरशाह, ठीक है, समझ गए मेरी बात। तो ये चारों के चारों वर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपका क्वेश्चन किसी भी वर्ड से पूछा जा सकता है। फुर्ती में आगे बढ़ जाओ। अभी अभी कराया था a group of sheep is called flock, क्या बोलोगे मेरे भैया? फ्लॉक। एक वर्ड और लिख लीजिएगा, फ्लीट। फ्लीट भी आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, मैंने अभी अभी आपको समझाया था। मतलब कहने का एक ऐसा समूह जिसमें पानी के जहाज, ships, a group of ships is called fleet, जहाजी बेड़ा, ठीक है। बेबी मैंने अभी अभी आपको बताया था, लड़कियों का ग्रुप होता है। सूट होता है कमरों का एक सेट, सूट, ठीक है, सूट होता है कमरों का सेट, जैसे बोलते हैं कि three B H K, four B H K, एक छोटा सा जो है group of rooms, group of quarters is called suite. Clear है, S U I T E. Flock हो गया, बेबी हो गया, सूट हो गया। आर्मी आप जानते हैं सेना होती है, बहुत ज्यादा कुछ नहीं है। SSC MTS छह आठ दो हजार उन्नीस थर्ड शिफ्ट। आगे बढ़ते हैं फुर्ती में। नेक्स्ट किलिंग वाले वर्ड्स जाकर के open study की प्लेलिस्ट में जाओ, वो क्या मैराथन में रूट वर्ड वाली में, वहां पर आपको सारे के सारे किलिंग्स मिल जाएंगे, सारे के सारे मर्डर्स मिल जाएंगे कि किसके मर्डर को क्या कहते हैं, ठीक है। किलिंग ऑफ पेस्ट, पेस्ट मतलब होते हैं बहुत ही कीटनाशक जो होते हैं, मतलब एक होते हैं ना नुकसानदायक जो जान जीव होते हैं उनको बोला जाता है पेस्ट। मतलब आप वैसे निशाचर बोले, बोलते हैं इनको। तो पेस्टिसाइड जो कीटाणु होते हैं जहरीले, उनको मारने की जो दवा होती है, आपने सुना होगा खेत में पेस्टिसाइड डालते हैं, तो पेस्टिसाइड का मतलब होता है कीटों की हत्या, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा।
पेस्ट मतलब होते हैं कीट, कीटनाशक जिसको बोलते हैं, कीट हत्या, कीटनाशक। सुसाइड खुद की हत्या, हर्बिसाइड हर्ब्स होते हैं, हर्ब्स मतलब जड़ी बूटियां, तो हर्बिसाइड, हर्बिस, सॉरी, हर्बिसाइड का मतलब होता है साग। साग मतलब जानते हो, हरी भरी सब्जियां होती है ना, साग सब्जी हम लोग कहते हैं, घर में बोलते हैं गांव में। तो शाकनाशी मतलब जो हर्ब्स की ही डेथ कर देते हैं, मतलब जो लोग, जो हमारी जड़ी बूटियां हैं उनको ही बर्बाद कर देते हैं, उनको हर्बिसाइड बोलते हैं। पैट्रीसाइड होते हैं पिताजी की हत्या। पैट्री मतलब पितृ, पितृ और पिता, ठीक है, पिताजी की हत्या को पैट्रीसाइड, माताजी की हत्या को मैट्रीसाइड, फ्रेट्रीसाइड भाई की हत्या को, सोरोरीसाइड बहन की हत्या को, सारी की सारी हत्या मैंने एक ही वीडियो में करा रखी है। साइड यानी कि हत्या वाली वीडियो देख लेना जाकर के, रूट वर्ड में चार पांच क्लासेस आपको मिल जाएंगी। ऐसा कुछ है ही नहीं है जो मैंने आपको पढ़ाया नहीं है, बस आप लोग पढ़ते नहीं हो। One who is unable to read and write, एक ऐसा व्यक्ति जो पढ़ने में और लिखने में ही असमर्थ है, इसका मतलब वो अनपढ़ है। भाई जो पढ़ नहीं सकता, जो लिख नहीं सकता, उसको अनपढ़ कहेंगे। गंवार मत बोल देना, गंवार अलग व्यक्ति होते हैं, गंवार पढ़े लिखे भी होते हैं। गंवार वो लोग होते हैं जिनके अंदर तमीज नहीं होती, ठीक है, भले ही सारी की सारी डिग्रियां हैं लेकिन तमीज नहीं है, बदतमीजी करते हैं, बदतमीजी उनको कहते हैं हम लोग, ठीक है, बूरिस बूरिस बूरिस, गंवार। लेकिन जो लोग पढ़े लिखे नहीं होते लेकिन सभ्य होते हैं उनको इलिटरेट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इलिटरेट, यानी कि अनपढ़ बोल सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। अब ना सिर्फ ऑप्शन नंबर डी इसका इंपॉर्टेंट है, आंसर डी है, लेकिन इंपॉर्टेंट सारे हैं, क्योंकि फ्रूगल का भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, पूछा जाएगा। फ्रूगल मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो इकोनॉमिकल होता है, एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत कम खर्चा करता है। एक होता है ज्यादा खर्चा करने वाला, एक्स्ट्रावेगेंट बोलते हैं, लविश बोलते हैं। इसका ऑपोजिट होता है एक्स्ट्रावेगेंट। एक ऐसा व्यक्ति जो हद से ज्यादा खर्चा करता है, एक्स्ट्रावेगेंट बोल सकते हैं या लविश बोल सकते हैं, ठीक है, हाँ, लेकिन कम खर्चा करने वाला फ्रूगल होता है, ठीक है। एलिजिबल मतलब होता है अस्पष्ट, एलिजिबल, ठीक है, अनक्लियर। इनकॉम्प्रिहेंसिबल मतलब ऐसी कोई चीज जो आपके समझ से बाहर है, इनकॉम्प्रिहेंसिबल, समझ गए। तो आंसर हो जाएगा डी, बाकी के वर्ड्स का मीनिंग आपके सामने है। Next, yearly celebration of a date. हर साल आपका जन्मदिन आता है, हर साल आपकी एनिवर्सरी आती है, जन्मदिन को भी आप एनिवर्सरी बोल सकते हैं, लेकिन मैंने marriage anniversary, birth anniversary, birthday ही क्यों बोलते हैं? बर्थ एनिवर्सरी भी बोला जाता है, ठीक है, बर्थडे भी बोल सकते हैं। तो बर्थडे का मतलब होता है जिस दिन को आप पैदा हुए थे, लेकिन बर्थ एनिवर्सरी का मतलब होता है कि जो दिन आप, जिस दिन आप पैदा हुए थे उसी दिन के रूप में आप उसको सेलिब्रेट करते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं एनिवर्सरी, ठीक है। हर एक साल बाद जो दिन आता है, एक पर्टिकुलर दिन, उसको एनिवर्सरी बोला जाता है। कायदे से तो हमें बर्थ एनिवर्सरी बोलना चाहिए, बर्थ डे नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि बर्थ डे सिर्फ एक होता है, बर्थ एनिवर्सरी हर साल आती है। गाला कौन होता है भैया? गाला का मीनिंग आपको पता है, एक उत्सव होता है, एक त्योहार होता है, ऐसे ही कार्निवल, ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम होते हैं। और बेस का मतलब होता है बड़ी चोट, दे मार दे मार दे मार, वो वाला बेस, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर, सॉरी बी इसका सही आंसर होगा। अच्छा, एक और बढ़िया, person with no fixed abode. Abode मतलब जानते हो? एडोब का मतलब होता है घर, जो कच्चा एक गुफा होती है, घर होता है, उसको बोलते हैं एडोब, ठीक है। तो एक ऐसा व्यक्ति जिसका एक पर्टिकुलर कोई घर नहीं होता, वो आराम से कहीं इधर कहीं उधर कहीं उधर कहीं पर भी रह लेता है, अपना जहां रहता है वही उसका घर है, उसका कोई फिक्स घर नहीं है। पूरे संसार में, पूरी दुनिया में वो कहीं भी घूमता रहता है। एक चैनल है नो-, नोमेड शुभम नाम, नाम से है, ठीक है, नोमेड शुभम, हद से ज़्यादा लोग उसको देखते हैं और सच में वो बंदा बहुत अच्छा और इंटरेस्टिंग सा है, क्यूट सा है, मतलब सभ्य सा लगता है और पूरी दुनिया घूम रहा है बेचारा, है ना, गरीब परिवार से लेकिन घूम रहा है, लाखों लोग उसको देखते हैं। तो उसका नाम है नोमेड शुभम। नोमेड मतलब उसका कोई पर्टिकुलर घर नहीं है, ऐसे हालांकि उसका घर तो है, बिहार से है वो, यूट्यूब पर ही है उनका चैनल, आप लोग सर्च कर सकते हैं, मैं कई सारी उसकी वीडियो देखी है। नोमेड शुभम, तो उन्होंने अपना नाम रखा है, यानी कि आवारा है। आवारा का मतलब ये नहीं कि वो बेफिजूल में आपकी तरह घूम रहा है, आप भी कल से आवारा हो जाए तो मैं भी जा रहा हूँ, मेरा कोई घर नहीं है, <laughs> मैं परेशान हो गया हूँ, ऐसा नहीं करना है। वो मेहनत करके यहाँ तक पहुँचे हैं, थोड़ी बहुत परेशानी इनके बैकवर्ड की जाकर के देखा करो, डे वन से इन्होंने जो मेहनत करी है तो वो देखा करो। अभी जाकर के मैं कहीं घूमने चला जाऊं तो बोलते हैं कि सर आप तो घूमने जा रहे हो, हमसे मना करते तो भाई मैंने, मैं, मेरा टाइम अलग है, तुम्हारा टाइम अलग है, किसी और का टाइम अलग है। तो पहले अपनी सिचुएशन देखो, अपने टाइम को देखो, आप दूसरों से कंपेयर मत किया करो, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी है कि अभी आप किस पोजीशन पर हो, आप कौन सी सिचुएशन में हो, आप उसको तो फेस कर लो भाई, समझ पा रहे हो, पहले उसको तो, अ, जी लो, तब आगे बढ़ो। चलो, तो क्रूजडर, क्रूजडर क्या होता है? देखो नोमेड का तो मतलब होता है बंजारा या आवारा, जो पर्टिकुलर एक घर में नहीं, ऐसे घूमता रहता है कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं, ठीक है। क्रूजडर एक क्रूजर, सॉरी, क्रूजडर एक प-, पर्टिकुलर प्रजाति के लोग थे जो बहुत, जैसे कि स्पार्टन थे, तो स्पार्टन के लोगों को स्पार्टन पर्टिकुलर एक वर्ड भी बना दिया, स्पार्टन का मतलब होता है योद्धा, लेकिन पर्टिकुलरली स्पार्टन जो है एक प्रजाति है। ऐसे ही यहाँ पर क्रूजेडर, क्रूजेडर का मतलब है योद्धा, मतलब ये भी एक प्रजाति है कि ये पर्टिकुलर एक रेस के लोग थे जो लड़ाई दंगे में माहिर थे उन्होंने, तो इसलिए इनका नाम रख दिया योद्धा, मतलब एक लड़ाकू, ठीक है। टूरिस्ट होते हैं जो लोग पर्यटक होते हैं, आते हैं घूम करके फिर अपने घर चले जाते हैं। आर्टिस्ट होते हैं कलाकार, जिनके अंदर एक आर्ट होती है, ठीक है। आगे बढ़ो, Polygons with eight sides and eight angles, मतलब एक ऐसी शेप जिसके अंदर आठ भुजाएं हैं, ये मैथ्स का सवाल है, ठीक है, और उसमें आठ एंगल हैं, आठ कोण हैं, eight angles with eight sides. ये सारे के सारे आपके grammatical words, sorry mathematical words हैं, मैथमेटिकल फिगर्स हैं, ठीक है। तो आप बताइए कि कौन सा वर्ड कौन से जो है शेप को प्रेजेंट करेगा। देखो ट्रायंगल से तो आपको पता चल ही रहा होगा, तीन यानी कि ट्रायंगल मतलब त्रिकोण हो जाएगा, जिसमें तीन भुजाएं होती हैं, तीन एंगल होते हैं। एक हेक्सा होता है, एक ऑक्टा होता है, एक पेंटा होता है। ऐसे ही याद करते हैं, ट्राई मतलब ट्राईपेड मतलब तीन, तो आंसर तो आप लोगों को पता चल गया होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब इनकी मीनिंग समझ लो। देखो हेक्सा का मतलब क्या होता है भैया, हेक्सा का मतलब होता है षष्ठ यानी कि छह, इनको हिंदी में बोला जाता है षष्ठ भुज। और ट्राई, ट्रायंगल का मतलब होता है त्रिकोण। ऑक्टा का मतलब होता है अष्ट, अष्ट मतलब आठ, जिसकी आठ भुजाएं होती हैं और आठ कोण होते हैं। और पेंटागन होता है पंचकोण, यानी कि जिसमें पांच भुजाएं होती हैं, पांच साइड होती हैं और पांच ही क्या होते हैं भैया, कोण होते हैं, यानी कि एंगल्स होते हैं। तो ट्रायंगल हो गया तीन का, षष्ठ मतलब छह, अष्ट मतलब आठ, और सप्त मतलब सात, और नवम मतलब नौ, दसम मतलब दस, पंच मतलब पांच, ठीक है, ये संस्कृत के वर्ड है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Twenty third, the state of growing to maturity. जब आप बचपन से थोड़े से मैच्योर हो जाते हो, जब आपको प्यार मोहब्बत होना शुरू हो जाती है, फिर एक बार हो जाती है, फिर धोखा खा लेते हो, खूब जी भर के रो लेते हो, फिर थोड़ा सा एक और फेज में एंट्री करते हो, तो वो वाला जो फेज होता है आपका, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं एडोलसेंस। तब आती थोड़ी बहुत आप में बुद्धि, एक बार आपने, फिर उसके बाद आ गई बुद्धि, समझ आ रही, तो उसको बोलते हैं एडोलसेंस। एडोलसेंस का मतलब होता है किशोर अवस्था, मतलब बहुत ज्यादा भी मेच्योर नहीं हुए, लेकिन थोड़ा थोड़ा मेच्योर होते जा रहे हो, मेच्योरिटी में एंट्री कर रहे हो, अभी बहुत ज्यादा मेच्योर नहीं हुआ, अभी भी उल्लू बन सकते हो, उसको बोलते हैं किशोर अवस्था, एडोलसेंस। ठीक है भाई, growing to maturity, growing to maturity, अभी धीरे धीरे बढ़ रहे हो, अभी तो आपने आम, फालतू काम कर रहे हैं। इनोसेंस मतलब होता है आपके अंदर जो इनोसेंस है, बेगुनाही है, विनम्रता है। और एक होता है अपार्थाइड, अपार्थाइड का मतलब होता है रंग भेद, विदाउट कलर, मतलब किसी भी चीज़ में रंग भेद नहीं करते हैं। इमिग्रांट होते हैं अप्रवासी, एक कोई ऐसा व्यक्ति जो दूसरे देश में से हमारे देश में आकर के रहता है, उसको इमिग्रांट बोलते हैं। अगर यहाँ से जाकर कोई विदेश जाकर रह रहा है तो उसको एमिग्रांट बोलते हैं। क्लियर?
आगे चलिए, अगर सब कुछ क्लियर है तो लाइक करते रहें, करते रहें भैया, लाइक भी कर दिया करो और कमेंट करके बताते रहो, हाँ सर क्लियर है, सर समझ में आ रहा है, क्लास अच्छी लग रही है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर कोई बीच में आया है, क्लास स्टार्टिंग से छोड़ दी, बीच में से देख रहे हो तो भी भैया सब्सक्राइब कर लो। चैनल को थोड़ा सा आगे तक लेके जाना है आप सभी लोगों को, क्योंकि आपको भी पता है मेहनत आप करने वाले हो, मैं आपको मेहनत कराने वाला हूँ। जब दोनों तरफ से मेहनत होगी रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आएगा तो ऑटोमेटिकली सब लोगों का भला होगा, आपका भी और मेरा भी, ठीक है। चलिए, a person travelling on foot, एक ऐसा व्यक्ति जो पैदल चलता है उसको पैदल यात्री बोलते हैं, और पैदल यात्री को english में पेडेस्ट्रियन बोला जाता है, समझ रहे हो। पेडेस्ट्रियन आपने देखा भी होगा, जो रोड होता है उसके बगल में एक छोटा सा रास्ता और बना देते हैं, है ना, जिसमें खंबे से लगे होते हैं, उस पर लिखा होता है पेडेस्ट्रियंस ओनली। तो यहाँ पर सिर्फ पैदल यात्री चल सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। वेगाबॉन्ड क्या होता है भैया? वेगाबॉन्ड बहुत अच्छा है, देखो ये सारे के सारे चारों के चारों वर्ड वन वर्ड इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वेगाबॉन्ड होता है आवारा, जो ऐसे ही भटकता रहता है, बंजारा आवारा बोल सकते हैं वेगाबॉन्ड, घुमक्कड़ बोल सकते हैं आप इसको हिंदी में, ठीक है। घुमक्कड़ मतलब कि ये घूम घूमता रहता है, आप इसको रिलेट कर सकते हैं नोमेड से, घुमक्कड़ ऐसे बोल सकते हैं, जो ज्यादातर घूमने का शौकीन शौकीन होता है, जो कि मैं हूं, ठीक है। बिब्लियोफाइल, हालांकि नोमेड नहीं हूं मैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं ज़्यादातर घूमूं, मैं भी, मुझे भी घूमने वूमने का शौक होता है। ऑब्वियसली 99% क्या 90% लोगों को शौक होता है कि उनको ट्रैवल किया जाए, लेकिन वही चीज़ है कि पैसा पहले होना चाहिए। आज के टाइम पे जो सबसे ज़रूरतमंद चीज़ है वो है पैसा। अगर आपके पास पैसा है तो ही आप अपने सपने पूरे कर पाओगे। और हर एक, जहाँ तक है आज के नौजवान का तो एक सपना है ही है कि वो बाहर जाए, घूमे फिरे, व्लॉगिंग करे अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं यार, कुछ भी नहीं लगता इनमें। महीने भर कमाओ, पाँच दिन का ट्रिप बना लो, क्या जा रहा है यार, है? महीने भर कमाओ, दो दिन का ट्रिप बना लो, घूम के आ जाओ, क्या जा रहा है? कमाओ घूमो, और क्या है, जिंदगी यही है। ये मत सोचना कि पहले हम पूरी तरह से कमा लेंगे, सब कुछ हो जाएगा, पूरी तरह से हमारा जो है सब हो जाएगा, तब हम ये काम करेंगे। कोई कभी ऐसा दिन नहीं आएगा, कभी ऐसा दिन आएगा नहीं कि आप पहले सारी की सारी ज़रूरतें पूरी कर लो फिर आप अपने सपने पूरे करोगे। जीवन भर कभी ज़रूरतें खत्म ही नहीं होंगी, तो आप अपने सपने पूरे नहीं कर पाओगे, और जीवन कब चला जाएगा ये आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। लोग कब चले जाते हैं, कब कब क्या हो जाता है, ज़िंदगी कब साथ छोड़ दे, कुछ पता नहीं है। तो जो जैसा चल रहा है उसी के बीच में अपनी खुशियां ढूंढो, उसी के बीच में अपने सपने, छोटे छोटे सपने बनाओ जिनको पूरा कर सको। ऐसे सपने मत बनाओ कि अपना मैं खुद का एक फ्लाइटर जेट खरीदूंगा, सॉरी फाइटर प्लेन खरीदूंगा, एक जेट खरीदूंगा, एक पानी का जहाज़ खरीदूंगा, एक बोट खरीदूंगा, खुद का होगा तब मैं, ये है मेरे सपने, वो पूरे नहीं होंगे। ऐसे सपने बनाओ जिनको रिसेंटली आप पूरे कर सकते हो। छोटे छोटे सपने बनाओगे ना, जल्दी पूरे होंगे, कॉन्फिडेंस आएगा, आगे वाले सपनों की तैयारी कर सकते हो।
तो ये है आपके बिब्लियोफाइल, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो किताबों से बड़ा प्रेम करते हैं, इनको बिब्लियोफाइल बोला जाता है। इक्वेस्ट्रियन क्या होता है? घुड़सवारी, एक ऐसा व्यक्ति जो घुड़सवारी करता है, ठीक है, उसको हम लोग इक्वेस्ट्रियन बोलते हैं। क्लियर? एक और है लास्ट, इसका जवाब दे दो, something which last forever, कभी भी खत्म ना होने वाली ऐसी कौन सी चीज होती है कि आप उसको टेम्पोरल बोलोगे, एटर्नल बोलोगे, एनुअल बोलोगे या फिर पेरिफेरल बोलोगे। भाई साहब सबको पता है इटर्नल एक मूवी आई थी, इटर्नल एक मूवी आई थी जिसमें एक राक्षस होता है जिसका नाम था इटर्नल, ठीक है, मूवी हॉलीवुड की चेक कर लीजिएगा इटर्नल नाम से। तो something which last lasts forever, कोई ऐसी चीज जो हमेशा बनी रहती है, वो कभी खत्म नहीं होती है, फॉर एवर मतलब नेवर, समझ गए। तो कुछ समय का होता है टेम्पोररी, जिसको टेम्पोरल बोला जाता है, इटर्नल होता है अनंत, जो कभी खत्म, जिसकी कोई समाप्ति नहीं है। <laughs> एनुअल होता है एनुअल फंक्शन, जो सालाना साल भर में एक बार होता है, दूसरे दर्जे का होता है, इसको हम लोग बोलते हैं पेरिफेरल, ठीक है, क्या बोलते हैं? पेरिफेरल। तो यहाँ पर ये हैं आपके टॉप 25 वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस जो आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। If you want to join English foundation batch और maths foundation by Ajay Beniwal sir और maths foundation by Pawan sir in Hindi medium और reasoning foundation by Mahesh Singh sir, तो आप लोगों को अभी right now open study application download करना है और फाउंडेशन क्लासेस ज्वाइन करनी है, जिससे आप लोगों की हर एक चीज क्लियर हो जाए। क्लासेस ज्वाइन करने से पहले आप लोग डेमो क्लासेस भी देख सकते हैं, अवेलेबल हैं। यूट्यूब पर आपकी क्लास चलती है मेरी डेली, अजय बेनीवाल सर की रात को चलती है 8 बजे क्लास डेली। आप लोग डेमो लीजिए, आराम से पढ़ाई कीजिए। और अगर आप लोग डेमो क्लासेस लेने के बाद एंट्री करते हो तो भाई साहब इसमें आपका पूरा सिलेबस मैं आपको अच्छे से कवर करा दूंगा, जिसमें आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी करना। 399 आपको रीजनिंग का मैथ्स जो है बैच मिल जाएगा, 599 मैथ्स और english, इसमें आपको 20% डिस्काउंट अभी मिल जाएगा। अगर आप लोग फ्लैट, फ्लैट 20 कोड लगा करके परचेस करोगे तो आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत बहुत सब कुछ अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आज की क्लास थोड़ी सी बड़ी थी लेकिन यूजफुल थी, मजा आया होगा। और अगर आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों को भी बताना शेयर करके, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। टेलीग्राम पर आप लोगों को उसकी पीडीएफ भेज दूंगा, open study टेलीग्राम चैनल है हमारा, या फिर englishbyaniljadon, ये भी टेलीग्राम चैनल है, ठीक है। चलिए, thank you so much, bye bye and take care, जय हिंद। मिलते हैं अगली क्लास में कुछ बढ़िया सा लेकर। शुक्रिया।